Hello and welcome to Pranati IAS. तो आज की इस वीडियो में हम सब बात करने जा रहे हैं माजिद हुसैन की बुक Geography Of India, भारत के भूगोल को हम लोग कैसे पढ़ें। ठीक है, माजिद हुसैन सर की बहुत सारी बुक्स आती हैं, ठीक है, उनमें आपको वर्ल्ड एंड इंडियन ज्योग्राफी और दूसरी एक आती है ज्योग्राफी, Geography Of India, ये दो बहुत फेमस बुक हैं। लेकिन जो Geography optional पेपर रखे हैं, चाहे वो upsc हो या बीपीएससी हो या अन्य पब्लिक सर्विस का, जैसे यूपी pcs और एमपी pcs या सीजी pcs, उन सब के लिए Geography Of India मैंने यहाँ पे कवर लगा लिया है, सॉरी, ठीक है ना, भारत का भूगोल हिंदी में। तो आप इसको बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि अगर ध्यान दें ज्योग्राफी का सिलेबस पे, तो जो पेपर टू होता है ऑप्शनल का, उसमें पूरा का पूरा Geography Of India ही रहता है, भारत का भूगोल ही रहता है। तो उसके लिए आपको माजिद हुसैन पढ़ना ही पड़ेगा, उससे, उसके, उससे कम में काम नहीं चलेगा, ठीक है। लेकिन जो इन, जिनका जीएस पेपर है, जीएस पेपर वालों को इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो अपना जीसी लियोंग से ही काम चला सकते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं, और ये आपको प्रीलिम्स में फ़ायदा करेगा जिनका Geography optional है, ऑब्वियस है। चलिए इसको कैसे पढ़ें, तो अगर आप देखेंगे इसके इंडेक्स को, तो जो सबसे पहला चैप्टर है वो है स्ट्रक्चर ऑफ India, भारत की संरचना। ये ज्योग्राफी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। क्यों इम्पॉर्टेंट है, इसका इसमें क्वेश्चन नहीं आएगा, याद रखिए, इसका इसमें क्वेश्चन नहीं, इसका क्वेश्चन आएगा पेपर वन में। क्यों पेपर वन में आएगा? अगर आप, और एक और बात मैं आपको बता दूं ये शुरू करने से पहले कि जब आपका पेपर वन यानी फिजिकल ज्योग्राफी, ओशनोग्राफी, क्लाइमेटोलॉजी, ये तीन चैप्टर, ये तीन टॉपिक ख़त्म हो जाए पूरी तरह से, तभी इस Geography Of India पे आएंगे, क्योंकि तभी आपको कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। आपको बस करना ये रहेगा कि माइंड में मैप को बैठाना है और यहाँ पे जितने प्लेसेस एंड डेटा है ये बैठाना है। Geography Of India में कुछ नहीं है, बस फिजिकल ज्योग्राफी का एग्जाम्पल है, सीधे तौर पे कहे तो, ठीक है। तो आप पहले फिजिकल ज्योग्राफी कंप्लीट करेंगे, स्पेशली जियोमॉर्फोलॉजी, क्लाइमेटोलॉजी, ओशनोग्राफी, उसके बाद ही इधर आएंगे। अब बात करते हैं कि जो सब पहला चैप्टर यानी स्ट्रक्चर ऑफ India, भारत की संरचना, इसको पढ़ने के लिए आपका फिजिकल ज्योग्राफी का जियोमॉर्फोलॉजी का पोर्शन पूरी तरह कंप्लीट होना चाहिए, तभी जाके ये सब आप पढ़ पाएंगे। क्योंकि इसमें आ, क्या बोलते हैं, स्टोन एज वगैरह ये सब के बारे में, आर्कियन शैल समूह, कुडप्पा तंत्र, धारवाड़ तंत्र, ये सब है। ये सब आपको तब समझ आएगा जब आप फिजिकल ज्योग्राफी यानी जियोमॉर्फोलॉजी का पोर्शन आपका कंप्लीट रहेगा। और इस खास बात Geography Of India के लिए आपको इसको पढ़ने के लिए आपको मैप्स पे फोकस करना है। अगर आप आंसर भी लिखेंगे तो अगर हर क्वेश्चन में एक मैप डाल देंगे और वो पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है as in case of UPSC mains, तो आपको पंद्रह में तीन चार नंबर तो वहीं पे आ जाएगा। और उसके बाद थोड़ा मोड़ा भी लिख देंगे तीन चार, और पंद्रह में आपको सात आठ नौ तक भी आ जाते हैं तो आप समझिए टॉप कर जाइएगा। तो इसके लिए इसमें हर इसमें कम से कम सोलह चैप्टर के करीब है। सोलह चैप्टर में मेरे ख्याल से हर चैप्टर में पचास मैप होगा, ठीक है ना। 700-800 मैप इस बुक में है। तो इसमें पहला चैप्टर, इसमें ही मैप, मैप पे फोकस करना है, कुडप्पा तंत्र हो, धारवाड़ तंत्र हो या अन्य जितने भी चीज़ें हैं उन सबको मैप के थ्रू पढ़ना है। पहले आपका वो कंप्लीट होना चाहिए, यानी जियोमॉर्फोलॉजी। तो ये स्ट्रक्चर ऑफ India ये हुआ। दूसरा चैप्टर है भारत की भू आकृति यानी फिजियोग्राफी ऑफ India. ये पढ़ना आ, बहुत सिंपल है, इसमें सिर्फ आपको याद करने वाली चीज़ें हैं, जैसे उत्तरी भारत का मैदान, भारतीय मरुस्थल, भारतीय प्रायद्वीप यानी Indian peninsula, Indian desert, mountains मतलब हिमालयन रेंज, ठीक है, जास्कर रेंज, जितना भी होता है वो सब आपको मैप्स के थ्रू पढ़ना है। इसमें मैप्स दिया हुआ है, काफ़ी बड़ा कर कर के मैप्स दिया हुआ है, जूम कर कर के मैप्स दिया हुआ है, तो आप उसको मैप्स को ज़रूर याद रखेंगे, एग्जाम्पल याद रखेंगे, जैसे अरावली कहाँ से शुरू होती है, कहाँ पे ख़त्म होती है, इंडियन पेनिनसुला के बारे में, वेस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट, ये सबको अच्छे से पढ़ना है, एग्जाम्पल को ध्यान पे देना है। अब क्योंकि एग्जाम्पल ने जैसे आपसे पूछ जाएगा, आप जानते होंगे upsc मेंस के पेपर टू में geography optional के मैप का भी क्वेश्चन होता है। एज फॉर एग्जाम्पल पूछ जाएगा बाबा बुद्धन पहाड़ी, बाबा बुद्धन हिल्स कहाँ पे है, आप ठीक है, उसको मैप पे डिनोट कर, मैप पे डिनोट तो आप कर्नाटका कर देंगे, नॉर्थ में है, साउथ में है, वेस्ट में, ईस्ट में, थोड़ा अगर उसको एक्यूरेट करते हैं वेस्ट ईस्ट नॉर्थ को तो आपको ज़्यादा मार्क्स मिलेगा, ठीक है। साउथ में, साउथ में आप डिनोट कर दिए। इसके बाद दो थर्टी वर्ड्स लिखना रहता है, आप क्या लिखेंगे बाबा बुद्धन, बाबा जैसे मैं आपको बता दूं बाबा बुद्धन की खास बात है, सबसे पहले कॉफ़ी की खेती वहीं शुरू हुई थी, ठीक है। अंग्रेज़ लोग कॉफ़ी वहीं पे लाए थे, सॉरी पुर्तगीज़ लोग सबसे पहले कॉफ़ी वहीं पे लाए थे। तो आप ये एक पॉइंट लिख सकते हैं, भले हिस्ट्री का पॉइंट पर आप तो लिख सकते हैं ना, वहाँ वहाँ की तो कॉफ़ी भी एक ज्योग्राफी का ही पार्ट हुआ, आप लिख दीजिएगा। दूसरा बात क्या होता है बाबा बुद्धन की पहाड़ी का, तो वो यहाँ पे लोकेटेड है, जो भी जितना आपको पता हो थोड़ा मोड़ा सब कुछ लिख दीजिएगा। अब एज फॉर एग्जांपल राजमुंद्री के बारे में, राजमुंद्री कहाँ है, आंध्र प्रदेश में। वहाँ की खास बात क्या, वहाँ पे खैनी की फैक्ट्री है, टोबैको की फैक्ट्री है बहुत बड़ी, तो आप ये सब लिख सकते हैं। या फिर और भी आ, जो भी चीज़ हो, जैसे एज़ फॉर एग्जांपल आप गाज़ियाबाद, गाज़ियाबाद आप सब जानते होंगे, गाज़ियाबाद कोई बड़ा चीज़ नहीं, लेकिन वहाँ पे बहुत सारे फैक्ट्रीज़ हैं, आप वहाँ लिख सकते हैं। या सलेम आए, सलेम के बारे में आप क्या लिख, कहाँ पे है, तमिलनाडु में है, ये चीज़ हो गया। किस तरफ है, तो आपको आ, आ, क्या बोलते हैं, वेस्ट सॉरी ईस्ट साइड में है, ईस्ट तमिलनाडु में है। उसके बाद क्या है उसकी खास बात, वहाँ पे सीमेंट की फैक्ट्री है। इस तरह से आप लिख सकते हैं। या फिर झरिया में क्या है, रानीगंज में क्या है, ये सब तो आपको पता होगा, बहुत फेमस है। या फिर थोड़ा हम लोग अनकॉम और कोशिश किए जितने भी अनकॉमन नेम है उसको ज़रूर से याद करने, क्योंकि क्वेश्चन उसी पे बनता है। और मैप में आप ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी आसानी से ला सकते हैं। तो कोई इसलिए Geography Of India पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि आपको छोटे से छोटे प्लेसेस का जगह याद होना चाहिए, कहाँ पे क्या है, नहीं है, क्यों है, this that, ठीक है।
अब हमने जैसे ये तो दूसरा चैप्टर, तीसरा चैप्टर जल प्रवाह यानी ड्रेनेज पैटर्न। ये इसमें सारे नदियों का तंत्र, कहाँ से शुरू होती है, कहाँ ख़त्म होती है, कहाँ पे डिवाइड करती है, कहाँ पे ट्रिब्यूटरीज ऐड होती है, कहाँ से सब ट्रिब्यूटरीज है, इसमें इस चैप्टर में यही है। इसमें भी मैप्स हैं और मैप्स के माध्यम से मार्क्स ज़्यादा आएगा। अगर आप सिर्फ मैप ही बना देते हैं ना चार से पाँच नंबर, क्योंकि इस चैप्टर में मैप का यानी रिवर फ्लो का बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जल प्रवाह का बहुत इंपॉर्टेंस है, उसी को आप डिनोट कर देते हो आपको मैक्सिमम बहुत से बहुत बहुत भर भर के नंबर मिलेंगे, ठीक है। दूसरा चैप्टर, चौथा चैप्टर है क्लाइमेट, जलवायु। ये चैप्टर आपको तब तक नहीं समझ आएगा जब तक आपका क्लाइमेटोलॉजी पूरी तरह से क्लियर नहीं, या यूँ कहे तो क्लाइ जो जलवायु चैप्टर है इसका आपको सेवेंटी पर टू सेवेंटी फाइव परसेंट चीज़ आप क्लाइमेटोलॉजी में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। यहाँ पर बस विस्तार से पढ़ना है। इसमें विस्तार से पढ़ने में फिगर और डायग्राम्स का बहुत इंपॉर्टेंस है, तो भर भर के फिगर डायग्राम्स बनाइएगा और इस बुक में भी है, अच्छे से समझ आ जाएगी। कुछ यहाँ पे एक्स्ट्रा क्या है तो क्लासिफिकेशन है, जैसे क्लासिफिकेशन में स्टॉम्प एंड कैंड्रू की क्लासिफिकेशन, इसके बाद ट्रिवार्था, ट्रिवार्था ने जो इंडियन मानसून की सॉरी इंडियन क्लाइमेट की क्लासिफिकेशन की होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, एक दो बार क्वेश्चन आ भी चुका है तो ये पूछा जा सकता है। R L Singh, R L Singh को आप सब जानते होंगे, आर एल सिंह की एक प्रैक्टिकल ज्योग्राफी की बुक भी आती है, तो इन आर इस R L in R L Singh के बारे में इन, इन्होंने जो जलवायु का वर्गीकरण किया था बहुत इंपॉर्टेंट। आगे वाले chapter natural vegetation national park, ये सबसे इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से भी, मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से, GS paper two sorry GS paper three, GS paper one, इन सब पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट। प्रीलिम्स से क्यों? क्योंकि नेचुरल वेजिटेशन नेशनल पार्क इसका क्वेश्चन ऑब्वियसली आएगा, एज ए इन्वायरमेंट पोर्शन आएगा जीएस प्रीलिम्स में। उसके बाद जीएस पेपर थ्री में भी आ सकता है क्योंकि वहाँ पर भी साइंस एंड टेक का क्वेश्चन रहता है और वो environment, science and tech, geography तीनों का बहुत ही को रिलेशन होता है, तो वहाँ भी आ सकता है। और यहाँ पे तो इंपॉर्टेंस है ही। इसमें बहुत पूछ सकता है कौन सा पार्क कहाँ पे है, दाचीगाम पार्क कहाँ पे है, तो जम्मू कश्मीर में। किस लिए फेमस है, तो गधों के लिए फेमस है, वाइल्ड एस। तो इस तरह से आपको मैप में ही पूछ सकता है दाचीगाम कहाँ है, तो जम्मू कश्मीर में दिखाना कहाँ पे जम्मू कश्मीर, तो बस हिमाचल प्रदेश के जस्ट ऊपर वाले पोर्शन पे, ठीक है। वाइल्ड एस वहाँ पे पाया जाता है। दो चीज़ लिख दीजिएगा, आपको थर्टी में थर्टी थर्टी वर्ड्स लिख दीजिएगा तो आपको जो भी तीन या चार नंबर का एक क्वेश्चन, एक जग मैप, एक डिनोट पॉइंटेड का वैल्यू होता है वो आप आ सकता है। तो ये इस तरह इसमें मैप बहुत है, मैप पे ध्यान से पढ़िए कहाँ पे कौन सा नेशनल पार्क, कौन सा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, कौन सा बर्ड सेंचुरी कहाँ पे लोकेटेड है। इसके बाद आता है मृदा, बायोजोग्राफी। बायोजोग्राफी एक छोटा सा पोर्शन है फिजिकल ज्योग्राफी का, वो कंप्लीट है तो इंडियन ज्योग्राफी का मृदा सॉइल्स ऑलरेडी कंप्लीटेड है आपका। इसमें भी मैप्स का इंपॉर्टेंस हो जाता है, अच्छे से अलग अलग क्या बोल, अलग अलग एरो वगैरह बना के आपको मैप पे डिनोट करना होगा। लेटेराइट सॉइल कहाँ पाया जाता है, ब्लैक सॉइल कहाँ पाया जाता है, तो महाराष्ट्र में पाया जाता है, या रेड सॉइल कहाँ पाया जाता है, एलुवियल सॉइल कहाँ पाया जाता है, ये सब। इसके बाद है संसाधन रिसोर्स है, और एक और चैप्टर है ऊर्जा संसाधन, एनर्जी रिसोर्स है। ये दो चैप्टर एक दूसरे से काफ़ी कोरिलेटेड है। ये चैप्टर अगर आप ह्यूमन ज्योग्राफी पढ़े होंगे, जो जी ज्योग्राफी पेपर वन में पूछता है ऑप्शनल के, तो उसमें आपको ह्यूमन ज्योग्राफी और रिसोर्स ज्योग्राफी ये सब पढ़ना रहता है, उसमें ये चीज़ आप ऑलरेडी पढ़े रहते हैं, ठीक है। और उसी का थोड़ा विस्तार से वहाँ पे वर्ल्ड पे ज़्यादा फोकस रहता है, यहाँ पे India पे ज़्यादा फोकस है। और ये प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है और मैप पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आता है नौवां चैप्टर है कृषि एग्रीकल्चर। ये तो आजकल बहुत आ गया, इस साल के जो 2020 में प्रीलिम्स हुआ था उसमें भी एग्रीकल्चर से बहुत क्वेश्चन आया था। इस एग्रीकल्चर को बहुत ध्यान से पढ़ना है, इसमें इसका मेंस को क्वेश्चन को भी, मैप को भी ध्यान से पढ़ना है। इसके बाद क्यों एग्रीकल्चर में क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, डिफेक्ट्स, इफेक्ट्स, सब चीज़ इसको ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। आगे का चैप्टर आता है कृषि का स्थानिक संगठन यानी स्पेटियल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर। इसमें होता है, ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे क्वेश्चन पक्का पक्का आता है और ये इसको काफ़ी विस्तार से, इस चैप्टर में वैसे उतने मैप्स नहीं है, लेकिन इस चैप्टर में डेटा बहुत है। डेटा के साथ साथ आपको इसमें पॉइंट्स में लिखना पड़ेगा, बुलेट्स पॉइंट में, वो जो होता है ना क्यों करना चाहिए, क्यों का जो बात आता है ना इस चैप्टर में, अभी तक आपको डेटा पे बेसिस था, इसमें डेटा नहीं, इसमें क्यों, क्यों होना चाहिए था या नहीं, आगे क्या होना चाहिए, जो एक ias को लिखना चाहिए थॉट्स, वो थॉट्स इसी में जनरेट होगा। अगला चैप्टर उद्योग इंडस्ट्रीज। ये चैप्टर ये देखने में तो बहुत ईजी है, बस इसमें डेटा बहुत है, मैपिंग पे फोकस करना है, उसके साथ ही साथ बहुत सारे प्लेसेस का नाम, जैसे हमने बोला, मैंने आपसे बोला ना कि सलेम में क्या है तो सीमेंट फैक्ट्री है, इसके बाद राजमुंद्री में क्या है तो खैनी की फैक्ट्री है, ठीक है। तो इसी तरह से कहाँ पे कौन सा है इंडस्ट्रीज़ है, कहाँ पे क्या है, ये सब पे मैप पे भी क्वेश्चन आएगा, प्रीलिम्स में भी आ सकता है और यहाँ पे तो आएगा। लेकिन जो मेंस में क्वेश्चन है तो वहाँ पे ये नहीं, वहाँ पे ये आएगा कि अब जैसे फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के बारे में आप लिखें, ठीक है, थोड़ा अनकॉमन है, यूजुअली कोल आता है, पेट्रोल आता है, लेकिन इसमें आएगा फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, जैसे शायद इसी साल आया हुआ भी था, तो वहाँ पे फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री को बढ़ाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, वहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा upsc में, भले यूपीपीसीएस और बीपीएससी में कुछ और पूछे, वहाँ पे डायरेक्ट फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ के बता बारे में बताने को कहेगा, ठीक है। अगला चैप्टर आता है ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन एंड ट्रेड। ये बहुत ही ईजी चैप्टर है, ये आप आसानी से पढ़ सकते हैं अगर आप वंडरलस्ट हैं सो कॉल्ड, क्योंकि यहाँ पे घूमने वगैरह का चैप्टर है, घूमे होंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें याद होंगी कि कहाँ पे कौन आ, कहाँ की क्या चीज़ें फेमस है, वहाँ पे क्या फेमस है। और इसका जो पोर्शन होता है ना, ये थोड़ा आपको जीएस पेपर वन में भी हेल्प करेगा, इंडियन आर्ट एंड कल्चर वाले पोर्शन में, और साथ ही साथ आपको प्रीलिम्स में तो हेल्प करेगा ही करेगा। इसके बाद है सांस्कृतिक बिना कल्चर सिटी। पढ़ने में ये चैप्टर सबसे मज़ा आएगा क्योंकि ये चैप्टर थोड़ा थोड़ा एंथ्रोपोलॉजी के सिलेबस से को रिलेट करता है।
कब कैसे हमारी उत्पत्ति हुई, यानी कैसे होमो सैपियंस की उत्पत्ति हुई। इससे पहले जो नियंडरथल मैन थे, ड्रायोपाइथिकस, रामापाइथिकस, शिवापाइथिकस, रामापाइथिकस, शिवापाइथिकस की उत्पत्ति भारत में ही हुई थी, ऐसा मानना है साइंटिस्ट का। तो इस इस चैप्टर में उसी के बारे में बताया। यहाँ पे तीन तरह के, यहाँ पे मंगोलॉइड्स भी पाए जाते हैं, हम मंगोलॉइड्स नहीं है, और जो आपके नॉर्थ ईस्टर्न साइड्स में, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, वहाँ के जो लोग हैं वो मंगोलॉइड्स प्रजाति के हैं, ठीक है, इसलिए उनकी नाक चपटी रहती है, चेहरा गोल होता है। उस सारे डिटेल्स में इस चैप्टर में पढ़ना है। और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसमें ट्राइब्स के बारे में भी आप लोगों को पढ़ना होता है, जो कि ट्राइब्स आजकल बहुत चला हुआ है, ठीक है। अगला चैप्टर है बस्तियाँ, सेटलमेंट्स। ये चैप्टर आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, कैसे जियो आप फिजिकल ज्योग्राफी में, उसमें जो होता है एक रूरल ज्योग्राफी या रूरल सेटलमेंट्स या फिर सेटलमेंट ज्योग्राफी, ये करके एक चैप्टर होता है जो आपको पढ़ना होता है। अगर वहाँ पढ़ लिए हैं तो यहाँ पे पढ़ लीजिएगा, अच्छा ही रहेगा। इसके बाद रीजनल डेवलपमेंट एंड प्लानिंग, ये जो चैप्टर है ये एक I S point I S का असल चैप्टर है। इसमें आप आपके थॉट्स काम आएंगे, कैसे प्लानिंग होना चाहिए, कैसे बहुस्तरीय योजनाएं होनी चाहिए, ये सब। अगला चैप्टर है इंडियन पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स, राजनीतिक परिप्रेक्ष्य, कैसे वही है ना, हाँ, राजनीतिक परिप्रेक्ष्य। इसमें जो होता है वही भारत नेपाल, भारत चीन, भारत पाकिस्तान, भारत अफगानिस्तान, भारत मालदीव, भारत श्रीलंका, ये सब के जितने भी पॉलिटिकल ज्योग्राफी के क्वेश्चंस होते हैं वो इसी चैप्टर से आते हैं। ये ये भी आप लोग पहले वर्ल्ड के एस्पेक्ट में पढ़े रहते हैं, लेकिन यहाँ पर इंडिया के एस्पेक्ट में पढ़ना है, ठीक है। तो ये आ, भारत पाकिस्तान और भारत चाइना तो आप लोग अच्छे से कर लेंगे, भारत श्रीलंका अगर नहीं जानते हो, लिट्टे के बारे में आप लोग नहीं जानते हो, नहीं जानते होंगे तो फैमिली मैन देख लीजिएगा, ठीक है ना, फैमिली फैमिली मैन का सीजन टू उसमें दिया हुआ थोड़ा थोड़ा, मद्रास कैफ़े देख लीजिएगा, कोई कोई मूवी बहुत बहुत अच्छा रहता है, तो वही लिट्टे के बारे में इसमें दिया हुआ है। अब भारत श्रीलंका और हो सकता है मैं भी पूछ भी दे, तो उ, उसी सब चीज़ के बारे में इस चैप्टर में पढ़ना है। लास्ट एंड चैप्टर जो कंटेम्प्रेरी इश्यूज़, ये आपके करंट अफेयर का चीज़ है, पर आप अगर पढ़ लेंगे तो आपको एक बेसिक आइडिया हो जाएगा। तो इसी तरह आपको करना, बस ध्यान ये रखना है कि जब तक फिजिकल ज्योग्राफी कंप्लीट ना हो पूरी तरह से तब तक ये चैप्टर नहीं शुरू करने, तो कुछ समझ में नहीं आएगा। और इसके बाद पेपर टू अटेम्प्ट करने का भी एक आ, क्या बोले तरकीब है, मैप बनाना। हर चीज़ में मैप बना देना, जिसमें मैप का आ, नहीं दिखता है स्कोप, वहाँ पे डेटा डाल दीजिए, डेटा का स्कोप नहीं देता, एग्जाम्पल डाल दीजिए तीन चार पाँच नंबर ऑलरेडी, क्योंकि कोई भी एग्जामिनर पेपर देखेगा आपको देखेगा मैप तीन चार नंबर तो वहीं बैठा देगा, अच्छे से बनेगा तो मैं भी पाँच नंबर भी दे सकता है। और इतना इस पर बहुत अच्छा लिखा तो भी दस नंबर पंद्रह में दस से ज़्यादा नहीं आएगा, बहुत अच्छा लिखेगा। एवरेज पे सात आठ खराब कुछ भी अकड़ बकड़ भी लिख दीजिएगा तो दो तीन मार्क्स दे ही देगा, ठीक है। तो thank you.